हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम अशोक कुमार प्रजापति है। आज हम NDA 1 2017 का मैथ्स का पेपर का क्वेश्चन नंबर 21 से 40 तक Part 2 में सॉल्व कर रहे हैं। ये क्वेश्चन नंबर 21 है, the sum of all the two digit odd number. तो जो टू डिजिट ऑड नंबर होगा वो क्या होगा, 11 से लेके कहाँ तक होगा, 99 तक होगा। और सम ऑफ ऑड नंबर का जो सम होता है, ऑड नंबर का सम होता है एन स्क्वायर, मतलब n number of odd number है तो उसका क्या होता है, स्क्वायर हो जाता है। हमने ये जैसे कंजुगेटिव लिया हुआ है, एक के बाद एक जो ऑड नंबर आता है। तो अब ये 1 से हम ये लेते हैं 99 तक, तो कितने ऑड नंबर आएंगे, 50 आएंगे। अब 50 इसका जो 1 से फिफ्टी वन नाइन्टी नाइन तक का सम जो होगा वो 50 स्क्वायर हो जाएगा, तो 25 आपका हो गया डबल जीरो। अब इसमें हमारा क्या, हमको निकालना है 11 से 99 निकालना है, तो 1 से 9 तक क्या करेंगे, माइनस कर देंगे। तो 1 से 9 तक हमारा जो ऑड नंबर आएगा कितना आएगा, 5 आएगा। 5 की स्क्वायर कितना हुआ, 25, 25 माइनस हो जाएगा तो 2500 में से 25 माइनस होगा तो 2475 आ जाएगा। ऑप्शन हो जाएगा इसमें ए। कर the sum of the first n terms of the series निकालना, one by two, three by four, seven by eight, fifteen by six. इसमें हम देख रहे हैं कि इन दोनों का जो न्यूमरेटर डिनोमिनेटर का डिफरेंस कितने का है, 1 का डिफरेंस है। तो कभी भी 1 का डिफरेंस हुआ, इसका मतलब क्या हुआ कि 1 में से इसको माइनस करेंगे, वन बाई टू तो वन बाई टू आ जाएगा, 1 में से हम वन बाई फोर माइनस करेंगे तो थ्री बाई फोर हो जाएगा। इस तरह ये आ जाएगा 7, 1 में से करेंगे तो ये आपका 1 में से करेंगे वन बाई एट तो आ जाएगा। तो इसको हमने वन बाई टू को one minus one by two किया, थ्री बाई फोर को one minus one by four, ऐसे ही हमने इसको ब्रेक कर लिया। अब ये 1 1 1 एक साथ हमने कर लिया तो एन टर्म आएगा, और माइनस ये one by two minus one by four minus one by eight minus one by sixteen, इसको एक साथ किया तो माइनस कॉमन लेंगे तो ये सारा क्या होगा, प्लस में हो जाएगा और ये जीपी में बन जाएगा, वन वन बाई टू हो जाएगा, ये 2 का स्क्वायर वन बाई टू का स्क्वायर वन बाई थ्री का स्क्वायर वन बाई फोर का स्क्वायर ऐसे बन जाएगा, प्लस तक ये एन टर्म तक जाएगा ये। अब ये बन गया जीपी में। जीपी में जो सम होता है, एस एन जो होता है, ये, ये होता है one minus r power n upon one minus r, जब आर की वैल्यू जो होती है लेस देन 1 होती है। अब ये इसमें ए की वैल्यू कितनी हो जाएगी, वन बाई टू, और आर जो हो जाएगा कॉमन रेशियो वन बाई फोर को वन बाई टू से डिवाइड करेंगे तो वन बाई टू आएगा। तो इसलिए पुट कर दिया। इसका सम जो होगा one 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 n time लेंगे तो ये एन आ जाएगा, और ये इस फार्मूले में हमने पुट कर दिया, ये one by two one minus one by two power n हो जाएगा ये, क्योंकि आर की वैल्यू वन बाई टू है तो वन बाई टू के पावर एन करेंगे इसका हम, तो 1 के पावर वन हो, वन पावर एन में 1 ही आएगा, 2 पावर एन आ जाएगा। 1 माइनस वन बाई टू कितना होगा, ये one by two, one by two से वन बाई टू कट गया, ये आएगा एन, ये हो जाएगा माइनस वन, ये, ये माइनस माइनस ये प्लस कर देगा, 2 पावर कितना एन हो, हो, ये हो गया 2 पावर माइनस एन हो जाएगा, तो 2 power minus n plus n minus one, तो ये हो जाएगा, ये ऑप्शन हो जाएगा इसमें सी।
ये ट्वेंटी थ्री में दिया consider the following is respect to the set A and B, which of the above are correct हमको बताना है। तो इसमें हमने ले लिया, जैसे दिया कि ए माइनस सेट हमने बनाया, ए है बी है, तो ए माइनस बी कौन सा पार्ट आता है, ये वाला पार्ट आएगा। तो ए माइनस बी ये पार्ट आ गया। अभी कह रहे हैं कि ए माइनस बी से हम कह रहे हैं कि बी से यूनियन लेते हैं, ए माइनस बी ये पूरा बी से यूनियन हम लेते हैं, तो ये ए के इक्वल नहीं आएगा, तो इसलिए क्या हुआ, पहला गलत हुआ। उसके बाद हम ऑप्शन में देखते हैं तो ऑप्शन में हमारा हर ऑप्शन में क्या दिया, तीन दिया हुआ है, one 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 three two, two three four, ऐसे वन थ्री फोर और वन थ्री फोर। इसका मतलब क्या हुआ कि एक ऑप्शन गलत हो गया, ये हम पहले ही मिल गया हमको गलत है, मैंने तीनों ऑप्शन है क्या है करेक्ट है, तो इसमें हमको चेक करने की जरूरत नहीं, वैसे हमने चेक कर दिया है, ये चेक करने की जरूरत भी नहीं है। टू थ्री फोर ये, ये आंसर हो जाएगा, बी हो जाएगा। ऐसे चेक कर भी करेंगे तो क्या हुआ, A minus B union A, A minus B ये आएगा और ए से इसका हम क्या करेंगे यूनियन ले तो ए के इक्वल आएगा। ए माइनस बी दिया है और इससे हम बी का इंटरसेक्शन लेंगे, ए माइनस बी ये पार्ट है और बी से इंटरसेक्शन लेंगे तो फाइव आएगा। ए सबसेट बी दिया है equal to A A union B आएगा और इक्वल टू बी आएगा, इसलिए ऑप्शन इसमें बी हो जाएगा। अदरवाइज ये हमको चेक करना, क्योंकि कंपटीशन में हम ट्रिक देखते हैं, ट्रिक हमारा यह इस क्वेश्चन में ये है कि एक क्वेश्चन ये हमारा गलत है तो एक हमारा गलत और इस सारे ऑप्शन में तीन आ ही रहे हैं, तो कोई नहीं इसमें से तीन ये ब, ये बचेगा, क्योंकि तीन आएगा तो इसमें और कोई गलत है ही नहीं, और कोई गलत होगा तो ऑप्शन ही नहीं आएगा, इसलिए ऑप्शन इसमें बी हो जाएगा टू थ्री फोर। इसमें दिया इन द बाइनरी आप इक्वेशन ये दिया हुआ है, इसमें हमको बताना है कि पी क्यू आर की बाइनरी डिजिट क्या होगी, which are the possible value of P Q R हमको रिस्पेक्टली निकालना है। इसको हमने सिंप्लीफाई कर दिया है। ये होता है one into two power zero, यहाँ से शुरू होता है, फिर जीरो इंटू ऐसे टू पावर वन, ये हमने लिख दिया one into two power two, P into two power three, one into two power four. Same इस तरह यहाँ से हो जाएगा two power zero, two power one, two power two, two power three, इसको भी हमने लिख दिया ये। फिर इस तरह यहाँ भी लिखा है वन टू थ्री, तो zero one two three four five, one into two power five होगा, बाकी जीरो वाले टर्म में दोनों जीरो हो जाएंगे, आर में टू पावर टू आएगा। इसको सिंप्लीफाई करेंगे टू पावर फोर ये सिक्सटीन हो जाएगा, टू पावर थ्री ये एट, एट पी आ गया, ये फोर आ गया, ये टू पावर जीरो वन आ गया। इस तरह ये करें टू पावर थ्री तो ये आ जाएगा एट, ये टू पावर वन ये टू क्यूब हो गया, टू पावर जीरो वन हो गया, ये टू पावर फाइव हो जाएगा, ये आ गया थर्टी टू, टू पावर टू ये फोर फोर आर हो गया। इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो ये आएगा थर्टी, इधर एट पी और प्लस ये इधर आ गया टू क्यू, इधर हम करेंगे थर्टी टू आएगा ये, और ये फोर आर हो जाएगा। तो इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो एट पी बचेगा plus two Q equal to, इधर ये माइनस हो जाएगा थर्टी टू में से तो टू प्लस फोर आर। इसमें हम सेट करके देखें तो पी की वैल्यू इसमें जीरो आएगी और क्यू की वैल्यू वन और आर की वैल्यू इसमें क्या आएगी जीरो आएगी। इसमें से ऑप्शन पुट करके देखें तो ये सेट हुआ, तो इसमें ऑप्शन हो जाएगा ए। अभी दिया set x such that x square plus one is real, तो ये एक्स स्क्वायर प्लस वन होगा तो एक्स स्क्वायर माइनस वन होगा तो एक्स की वैल्यू क्या होगी माइनस, तो ये क्या होता है आयोटा बनता है, ये कॉम्प्लेक्स नंबर, तो इसलिए ये कोई इसमें रियल नहीं है, इसलिए क्या होगा एम्प्टी सेट होता है ये।
कह रहे the expansion of x minus y power n, n greater than five is done. कह रहा है कि descending power of x if the sum of the fifth and six term is zero then x by y हमको निकालना है। तो x minus y power n, तो इसमें जो जनरल टर्म आता है, जनरल टर्म का फार्मूला हो गया ये, जनरल टर्म जो हो जाएगा ये T R plus one N C R x power n minus r y power r, तो वाई का जगह ये प्लस के लिए होता है माइनस वन हो जाएगा, माइनस वाई पावर आर हो गया। अब T five plus T six की वैल्यू ये क्या दिया, जीरो दिया। टी फाइव क्या होगा, तो टी फाइव मतलब फोर प्लस वन होगा, आर की वैल्यू फोर हो जाएगी इसमें, तो एन सी फोर हो गया, x power n minus four y power four, y power four क्यों किया कि हम देखिए माइनस वाई पावर फोर करेंगे तो ये पॉजिटिव ही हो जाएगा, इसलिए हमने वाई पावर फोर लिख दिया। प्लस एन सी फाइव हो जाएगा, इसमें आर की वैल्यू फाइव हो जाएगी क्योंकि सिक्स को फाइव प्लस वन करेंगे यहाँ पे तो आर की वैल्यू फाइव हो जाएगी, और एक्स पावर क्या हो जाएगा एन माइनस फाइव और माइनस वाई पावर फाइव ये लिखेंगे तो ये माइनस आ जाएगा क्योंकि इसमें ये आपका ऑड ऑड नंबर है, तो निगेटिव के पावर ऑड करेंगे तो ये आपका निगेटिव आ जाएगा, इधर जाएगा तो ये प्लस हो जाएगा। अब ये हम इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो ये वाई पावर ये क्या है फोर है, ये यहाँ वाई पावर कितना है फाइव है, तो ये कट जाएगा, यहाँ बचेगा वाई बचेगा। अब ये एन सी फोर है, एन सी फाइव है, तो इसको हम एन सी फाइव इधर रहने देंगे, फोर को इस साइड लेके आएंगे, और n x power n n minus ये फोर है और इधर आएगा एन माइनस फाइव नीचे आएगा ऊपर जाएगा तो ये साइन इसका चेंज हो जाएगा, माइनस एन प्लस फाइव हो जाएगा। तो ये एन से एन कैंसिल हो गया, फाइव में से वन गया तो एक्स आ जाएगा और नीचे ये वाई इधर इधर आया दोनों टर्म में और ये टर्म इधर गया है, तो ये एक्स बाई वाई आएगा। इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो फैक्टोरियल एन सी फाइव होता है, एन सी आर होता है n upon factorial r into n minus r का फैक्टोरियल, तो ये हो जाएगा फैक्टोरियल एन अपान फैक्टोरियल, ये हो जाएगा five upon n minus five into, ये अपान में आएगा तो हम इसको रेसिप्रोकल करके लिख दिए हैं, तो factorial r upon factorial n minus four का फैक्टोरियल अपान फैक्टोरियल एन, ये इसके नीचे आएगा तो ये रेसिप्रोकल हो गया, एन से एन कट गया, और ये फैक्टोरियल फाइव को four five into factorial four लिख सकते हैं, तो फोर से फोर कट गया, यहाँ बच गया फाइव, और एन माइनस फोर को एन माइनस फोर इंटू इसमें से माइनस वन करेंगे तो एन माइनस फाइव फैक्टोरियल हो जाएगा, एन माइनस फाइव से एन माइनस फाइव कट गया। तो यहाँ से हम देख रहे हैं तो क्या बच रहा है, यहाँ से एन माइनस फोर बच रहा है और नीचे से क्या बच रहा है फाइव बच रहा है, तो n minus four upon five का ऑप्शन हो जाएगा बी। अब ए की वैल्यू दिया है, एन दिया है, डिटरमिनेंट ए क्यूब दिया है वन ट्वेंटी फाइव, तो ये ए का क्यूब हो जाएगा, डिटरमिनेंट ए का होल क्यूब हो जाएगा equal to one twenty five. Determinant A क्या होगा, इसका क्यूब रूट निकालेंगे तो फाइव आएगा। अब इसका ए दिया है, इसका हम डिटरमिनेंट निकालेंगे तो क्या होगा, अल्फा स्क्वायर माइनस फोर, इसको ए हम निकालेंगे यहाँ से, तो अल्फा स्क्वायर माइनस फोर किसके इक्वल है, फाइव के इक्वल है, इधर जाएगा तो ये फोर प्लस फाइव नाइन हो जाएगा, तो अल्फा की वैल्यू क्या होगी, प्लस माइनस थ्री, ऑप्शन हो जाएगा सी।
बी इज नॉन सिंगुलर दिया मैट्रिक्स दिया है and A is the square matrix, then the value of इसके निकालना है डिटरमिनेंट हमारा। तो ये ये जो डिटरमिनेंट आएगा तो इसमें determinant B inverse minus A into B होगा ये। अब बी इनवर्स का जो डिटरमिनेंट होता है वन बाई आपका डिटरमिनेंट बी होता है, तो ये वन बाई डिटरमिनेंट बी हो जाएगा, डिटरमिनेंट ए डिटरमिनेंट बी से बी कट गया तो डिटरमिनेंट ए हो जाएगा, इसमें ऑप्शन हो जाएगा। अब कह रहे हैं कि A not equal to B equal to C then the one of the value x भी सेटिस्फाई द इक्वेशन. अब इसको हम ध्यान से देखें तो जब डायगोनल एलिमेंट ये आपका दिया है ये जीरो है तो ये स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स इस तरह होता है, डायगोनल एलिमेंट आपका जीरो दिया है तो ये जो एलिमेंट यहाँ पे होते हैं ए दिया तो यहाँ माइनस ए होगा, यहाँ बी दिया तो यहाँ माइनस बी और सी होता है माइनस सी होता है। ये कब जब इस मैट्रिक्स हम करेंगे तो, और ये जो आपका मैट्रिक्स होता है स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स, तो इसका जो आप डिटरमिनेंट निकालेंगे क्या आएगा, जीरो आएगा। तो स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स इसका डिटरमिनेंट जीरो आएगा। तो अब ये जीरो यहाँ दे दिया, अब ये ये जीरो कब होगा, जब ये स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स बना दें हम इसको, तो ये माइनस ए माइनस बी कब होगा, जब एक्स की वैल्यू क्या होगी, जीरो होगी। ये जीरो हो जाए तो जीरो माइनस ए, तो ये भी एक्स की वैल्यू हर जगह क्या आ जाएगी, जीरो आएगी, इसलिए ऑप्शन इसमें हो जाएगा डी। तो एक्स की वैल्यू इसमें क्या आएगी, जीरो आएगी। करें इफ ए इक्वल टू ये दिया हुआ है, देन करें what is the A into A transpose equal to, तो ए आपका दिया हुआ है और ये का हमने ट्रांसपोज कर दिया। ट्रांसपोज में क्या करते हैं, जो रो होता है वो कॉलम बन गया है, कॉस अल्फा ये साइन अल्फा हो गया, ये माइनस साइन अल्फा ये कॉस अल्फा हो गया। इसको मल्टीप्लाई किया हमने तो इसका इस रो का इस कॉलम से मल्टीप्लाई होता है तो कॉस स्क्वायर अल्फा प्लस ये क्या होगा, साइन से साइन होगा, साइन स्क्वायर अल्फा हो जाएगा। फिर इसका इस इस रो से होगा तो cos alpha sine alpha minus होगा या sine alpha cos alpha plus हो जाएगा। फिर इसका हम करेंगे इस रो का इस रो से होगा तो साइन अल्फा का ये होगा तो माइनस साइन कॉस हो गया, कॉस से करेंगे तो प्लस साइन कॉस हो जाएगा। फिर इसका इससे करेंगे तो माइनस इंटू माइनस प्लस हो जाएगा, sine square alpha cos into cos ये हो जाएगा कॉस स्क्वायर अल्फा। तो ये वन हो गया, ये आपका ये कट के जीरो हो जाएगा, ये जीरो हो जाएगा और ये वन हो जाएगा, तो ये बन जाएगा आइडेंटिटी मैट्रिक्स, ऑप्शन हो जाएगा बी। द इक्वेशन ये दिया हुआ है वन टू थ्री है, इसको हमको दिखाना है कि इसमें क्या होगा, ये आपका सोल्यूशन होगा, इनकंसिस्टेंट होगा, नन ऑफ दीज होगा। तो इसको ए एक्स प्लस बी के फॉर्म लिखेंगे मैट्रिक्स के फॉर्म में, तो ए हमने लिया फिर ए इक्वल टू ए, तो वन टू थ्री ये टू वन ये थ्री हो जाएगा, फाइव फाइव नाइन हो जाएगा। इसका हम डिटरमिनेंट निकालना है तो डिटरमिनेंट हम सॉल्व कर लेंगे, इस रो के अलॉन्ग एक्सपेंड कर दिया है तो वन इंटू ये आपका नाइन माइनस ये फाइव थ्री या फिफ्टीन हो गया, माइनस टू इंटू करेंगे तो ये ये रो गया तो नाइन टू या एटीन माइनस फाइव थ्री या फिफ्टीन हो गया, और ये प्लस थ्री आएगा तो ये थ्री ये रो चला गया तो फाइव टू या टेन माइनस फाइव वन या फाइव हो गया। इसको सॉल्व किया माइनस सिक्स आ गया, इसको किया तो ये थ्री आ गया, ये फाइव आ जाएगा। सिंप्लीफाई माइनस सिक्स टू थ्री या सिक्स और फाइव थ्री या फिफ्टीन ये होगा थ्री। ये जीरो नहीं है, जब जीरो नहीं होता है ये डिटरमिनेंट तो इसका क्या होता है, यूनिक सोल्यूशन आता है। तो इसमें ऑप्शन क्या हो जाएगा, ए।
अब ए दिया है, ये बी दिया है और सी दिया है, तो A B equal to C दिया। देन कर रहा है कि what is the A square, A square के पहले एक्स वाई की वैल्यू निकालनी पड़ेगी। तो ए से बी में जब मल्टीप्लाई करेंगे तो इस रो का इस क्या होगा, कॉलम से मल्टीप्लाई होगा, तो three x plus three y और ये आपका माइनस टू वाई आ जाएगा यहाँ पे। और यहाँ से फिर इस रो का इसमें करेंगे तो थ्री एक्स और ये माइनस टू एक्स और ये minus minus plus two y आ जाएगा। और ये किसके इक्वल है, सी के इक्वल है, इसके सी के इक्वल है, मतलब ये इसके इक्वल फोर के इक्वल आ गया। तो three x plus y equal to four हो जाएगा। और यहाँ से क्या होगा, थ्री एक्स में से टू एक्स जाएगा तो x plus two y equal to कितना हो गया, ये माइनस टू आ गया। यहाँ से वाई की वैल्यू निकाल लेंगे तो फोर माइनस ये हो जाएगा थ्री एक्स। इस वाई की वैल्यू इसमें हम क्या करेंगे, पुट कर देंगे तो एक्स हो जाएगा और ये फोर, ये टू से इंटू करते टू फोर या एट और टू थ्री या सिक्स, तो माइनस सिक्स हो गया। तो ये इसमें से आएगा तो ये यहाँ से आएगा तो माइनस ये सिक्स आए, माइनस फाइव एक्स आएगा और ये इधर जाएगा तो माइनस ये एट और ये minus two minus ten, minus one cut गया, फाइव एक्स हो गया टेन, तो एक्स की वैल्यू आ गई टू, एक्स की वैल्यू टू यहाँ पुट कर देंगे तो ये फोर माइनस टू थ्री या सिक्स हो गया, तो फोर माइनस थ्री माइनस टू हो गया। अब एक्स और वाई की वैल्यू आ गई, एक्स और वाई की वैल्यू यहाँ पुट कर देंगे ए में, तो ए, ए जो बनेगा क्या बनेगा, ये आपका जीरो हो जाएगा और वाई की वैल्यू ये आ रही थी तो माइनस टू हो जाएगी ये, और एक्स की वैल्यू ये टू हो जाएगी और यहाँ पे ये x माइनस करेंगे माइनस प्लस थ्री फोर हो जाएगा। अब ए स्क्वायर निकालना है तो ये ए की वैल्यू आ गई, फिर ये भी ए की वैल्यू इसको मल्टीप्लाई कर देंगे ए, तो इसको जब मल्टीप्लाई करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, इस रो का इस कॉलम से होगा जीरो इंटू जीरो और माइनस टू करेंगे तो ये माइनस फोर हो जाएगा। फिर इस रो का इससे करेंगे तो ये जीरो हो जाएगा और टू फोर जा एट आ जाएगा यहाँ पे। फिर इस रो का इस कॉलम से करेंगे टू से जीरो हो जाएगा, फोर टू जा एट आ जाएगा। फिर इसका इस कॉलम से करेंगे टू तो माइनस फोर और फोर फोर जा सिक्सटीन, तो सिक्सटीन में से फोर जाएगा ट्वेल्व, तो इसमें ऑप्शन हो जाएगा डी। करो what is the value of the determinant निकालना है। हम इसमें क्या करेंगे, सी टू गोज टू कर लेंगे C two minus C one और C three goes to C three minus C one कर देंगे। तो सी वन तो ऐसे रहेगा, ये वन में से वन गया जीरो हो गया, फिर वन में से वन जाएगा जीरो हो जाएगा, इसमें से वन माइनस करेंगे एक्स वाई जेड आएगा, इसमें से वन माइनस करेंगे जीरो आ जाएगा, वन से वन माइनस करेंगे जीरो होगा, इसमें से वन माइनस करेंगे एक्स वाई जेड। इसके अलॉन्ग आर वन के अलॉन्ग एक्सपेंड कर देंगे तो वन इंटू ये x square y square z square minus ये क्या हुआ जीरो, तो x square y square z square आ जाएगा, ऑप्शन हो जाएगा इसमें C. This equal to zero then which of the following is correct. इसको हम सॉल्व करेंगे तो इसके अलॉन्ग हम एक्सपेंड कर दे रहे हैं आर वन के अलॉन्ग, तो एक्स इंटू क्या होगा x square minus zero minus y into हो जाएगा, तो ये और ये गया यहाँ से तो ये जीरो हो जाएगा माइनस वाई स्क्वायर, ये तो आपका जीरो आ जाएगा, तो ये एक्स स्क्वायर हो जाएगा और minus minus plus x cube plus y cube, x cube plus y cube equal to zero हो गया, x cube equal to minus y cube हो जाएगा। X x cube upon y cube क्या हुआ माइनस वन हो गया, तो एक्स अपॉन वाई का होल क्यूब क्या हुआ माइनस वन, मैंने एक्स अपॉन वाई क्या हो गया ये आपका माइनस वन का क्या हुआ आपका क्यूब रूट ऑफ ये आपका ये हो जाएगा माइनस वन का यूनिट, तो ये x upon y is one of the cube root of minus one, तो ऑप्शन हो जाएगा इसमें। Consider the set A of all the matrices of order three into three विथ एंट्रीज क्या है, जीरो और वन है। Let B be the subset of A containing all the matrix whose determinant is one. इसका डिटरमिनेंट हमको हमारा वन आएगा, तो ये हम ये से ले लिया मैट्रिक्स, तो ये आइडेंटिटी मैट्रिक्स बनेगा। इसका डिटरमिनेंट की वैल्यू क्या आएगी, वन आएगी, वन जीरो। अब ये कह रहा है कि let C be the subset of A containing all the matrix whose determinant is minus one, then which of following is correct. तो ये जब हमारा ये वन आ रहा है और ये हमको निगेटिव लाना, तो किसी रो या कॉलम को इंटरचेंज कर दें, जैसे इस रो से इस रो को हम इंटरचेंज कर देंगे तो हमारा क्या होता है कि हम जब इस इसको इंटरचेंज कर देते हैं मैट्रिक्स को, तो जो इसका डिटरमिनेंट आता है वो निगेटिव हो जाता है। तो इसको हमने चेंज कर दिया, ये हो गया, इससे हमने इसको इंटरचेंज कर दिया, जीरो वन जीरो हो गया, ये आपका वन जीरो जीरो, इसका डिटरमिनेंट निकालेंगे सी का तो क्या आएगा, माइनस वन आएगा। Many element as C, B के पास जितना एलिमेंट है उतने क्या एलिमेंट क्या है सी के पास भी है, तो ऑप्शन इस इसमें हो जाएगा बी। ये दिया है ये cos theta sine theta minus sine theta cos theta, then a cube निकालना है। अब ये फार्मूला होता है ए पावर एन जो हम निकालते हैं, तो ये cos n theta sine n theta minus sine n theta minus cos n theta होता है। अब ये क्यूब करेंगे तो क्या हो जाएगा, एन का जाएगा क्या आ जाएगा, थ्री आ जाएगा, तो cos three theta sine three theta minus sine three theta और कॉस थ्री थीटा, ऑप्शन इसमें क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा, क्योंकि ए दिया होता है तो ए पावर एन का ये फार्मूला होता है, ये प्रूफ के लिए भी दिया कर। What is the order of this, इसका ऑर्डर निकालना। अब देखो ये जो इसका ऑर्डर क्या दिया है, वन इंटू थ्री दिया है, वन इसका ऑर्डर वन, ये फर्स्ट रो और तीन कॉलम है। इसका ऑर्डर क्या दिया है, थ्री इंटू थ्री दिया है। इसका इसका ऑर्डर क्या दिया है, थ्री इंटू वन होगा। अब इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री से थ्री ये कैंसिल हो जाएगा, तो इसका ऑर्डर जो इन दोनों से मल्टीप्लाई होगा क्या होगा, वन इंटू थ्री आएगा। अब फिर इस इससे जो मल्टीप्लिकेशन से वन इंटू थ्री ऑर्डर आया, इससे क्या रहा थ्री इंटू वन, फिर ये मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री से थ्री ये कैंसिल हो गया, तो क्या बचेगा वन इंटू वन, तो लास्ट में जो फाइनली बचेगा क्या होगा, वन इंटू वन ऑर्डर होगा, ऑप्शन हो जाएगा बी। इसमें ए दिया हुआ है, देन ए पावर फोर निकालना है, तो ए स्क्वायर निकालेंगे तो क्या हुआ, ए इंटू ए, ए भी ए है और ए भी ए है, ए इंटू ए करेंगे तो ए स्क्वायर होता है। इसको मल्टीप्लाई करेंगे पहले रो से इसका इंटू होगा तो ये जीरो वन आ गया यहाँ, फिर इसका इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो हो जाएगा, ये आपका जीरो आ जाएगा। फिर इस रो का इस कॉलम से करेंगे तो वन से जीरो, जीरो से ये जीरो आ जाएगा, इसका करेंगे तो वन से वन ये जीरो आएगा, तो ये आ गया आइडेंटिटी मैट्रिक्स आ गया। फिर ए पावर फोर निकालेंगे तो A square into A square हो जाएगा, तो ए स्क्वायर कितना आ रहा है, ये आ रहा है आइडेंटिटी मैट्रिक्स, फिर ए स्क्वायर आइडेंटिटी, इसका इंटू करेंगे फिर से ये क्या आएगा, आइडेंटिटी मैट्रिक्स से आएगा। इस रो का इससे करके देख लेना, इसका इससे करेंगे तो ये आइडेंटिटी मैट्रिक्स है, आइडेंटिटी से आइडेंटिटी मल्टीप्लाई करेंगे तो यही आएगा। इसमें इफ कर रहा है साइन ए की वैल्यू थ्री बाई फाइव दिया है और ए जो है वो फोर फिफ्टी से फाइव फोर्टी के बीच लाइज कर रहा है, then cos A by two की वैल्यू निकालनी है। तो यहाँ से हम चलते हैं तो ये आता है थ्री सिक्सटी, थ्री सिक्सटी से नाइन्टी करेंगे तो फोर फिफ्टी आएगा, फिर यहाँ से ये फाइव फिफ्टी डिग्री आएगा, मतलब ये आएगा सेकंड क्वाड्रेंट, ये दिखा रहा है किसके किस क्वाड्रेंट में आएगा, सेकंड क्वाड्रेंट। तो ये आ रहा है सेकंड क्वाड्रेंट, मैंने ए की कॉस ए की वैल्यू क्या आएगी, निगेटिव आएगी, कॉस ए इसमें निगेटिव आएगा, तो कॉस ए क्या होगा, root one minus sine square A करेंगे यह आपका आ, आ जाएगा थ्री बाई फाइव का square nine by twenty five sixteen by ये हो जाएगा ट्वेंटी फाइव, तो फोर बाई फाइव, तो ये निगेटिव आएगा क्योंकि कॉस ये ये सेकेंड क्वाड्रेंट में आया। तो कॉस ए की वैल्यू आ गई four by five minus four by five. अब कॉस ए बाई टू का फार्मूला होता है one plus cos A by two cos A upon two होता है, क्योंकि कॉस ए का फार्मूला होता है two cos square A by two minus one, ये माइनस वन इधर आएगा तो वन प्लस ये कॉस ए आ जाएगा, बाई टू करेंगे तो हो जाएगा cos square A by two. तो रूट लेंगे तो प्लस माइनस दोनों में आ, आ जाएगा वैल्यू, हम देखें किसमें। तो अब ए बाई टू जो इसमें आएगा, क्योंकि इसका हाफ करेंगे हम, तो ये two twenty five degree into two seventy degree, इसका मतलब ये टू ट्वेंटी फाइव यहाँ आएगा, टू सेवेंटी आएगा, ये किसमें आएगा, थर्ड क्वाड्रेंट में आएगा। इसका मतलब क्या हुआ, कॉस ए बाई टू की वैल्यू भी क्या आएगी, निगेटिव आएगी, इसकी वैल्यू क्या आएगी, निगेटिव आएगी। तो कॉस ए बाई टू हमने निकाल लिया तो ये आ, आ जाएगा प्लस माइनस हम लिखा है तो प्लस कैंसिल कर देंगे, तो ये वन प्लस कॉस मैंने one minus four by five upon two हो गया। तो ये प्लस माइनस ये करेंगे तो फोर ये फाइव माइनस फोर अपॉन कितना हुआ, तो ये वन आएगा, one by five into two ten हो गया। मतलब ये इसका निगेटिव लेगा वैल्यू, क्योंकि वन बाई रूट टेन क्या आएगा, निगेटिव आएगा, क्योंकि थर्ड क्वाड्रेंट पर। तो कॉस ए बाई टू की वैल्यू क्या आएगा, negative, negative A by one upon root ten दिया है बट ये पॉजिटिव दिया है, तो इसलिए ये नहीं होगा, इसलिए ऑप्शन क्या होगा इसमें डी होगा। ये दोनों ऑप्शन दिए नहीं इसलिए नन ऑफ the above होगा, इसमें ऑप्शन होगा डी। ये वैल्यू निकालनी वन अपान साइन टेन और minus root three upon cos ten is equal to. अब ये दिया है, इसका हम एलसीएम लेंगे तो कॉस टेन से यहाँ इंटू होगा, इसका इंटू यहाँ होगा कॉस टेन, और ये root three sine ten upon cos ten, sine ten cos ten हो जाएगा। हमने टू से क्या किया, दोनों को मल्टीप्लाई कर दिया। टू से मल्टीप्लाई इसलिए किया कि ये टू साइन ए क्या बन जाएगा, कॉस ए, तो साइन टू ए हो जाएगा, तो ये हो जाएगा साइन ट्वेंटी हो जाएगा। ये two sine A cos A होता है, साइन टू ए का फार्मूला होता है, तो ये साइन ट्वेंटी हो जाएगा। फिर ये टू तो यहाँ से हमने मल्टीप्लाई, अब हम क्या करेंगे इसको फिर टू से मल्टीप्लाई करके वन बाई टू से डिवाइड करेंगे, तो वन बाई टू अंदर ले लेंगे। जैसे आपको किसी इक्वेशन में two into one by two करते हैं तो टू से टू कट के इस पर कोई वैल्यू पे फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो टू इंटू हमने वन बाई टू किया है, तो ये टू तो पहले ये वाला टू था, टू से मल्टीप्लाई किया और one by two, one by two इसके अंदर आ गया ब्रैकेट के अंदर, तो one by two cos ten और ये, ये यहाँ से करेंगे तो root three by two sine ten. One by two की वैल्यू हमने कॉस में ले लिया, कॉस सिक्सटी होता है कॉस टेन, और ये, ये, ये रूट थ्री बाई टू हो गया साइन सिक्सटी साइन टेन। तो cos A cos B minus sine A sine B, cos A plus B का फार्मूला होता है, कॉस ए प्लस बी का फार्मूला होता है cos A cos B minus sine A sine B. तो इससे ये, ये फार्मूले पे क्या हो जाएगा, cos A plus B, A plus B मैंने सिक्सटी प्लस टेन क्या हुआ सेवेंटी, कॉस सेवेंटी आ गया, तो कॉस सेवेंटी यहाँ आ गया, साइन ट्वेंटी। तो ऐसे भी ये पता होता है कि यहाँ कॉस दिया साइन दिया दोनों का सम नाइन्टी होता है, ये तो कट के वन हो जाता है। बट ये करें कैसे, ये कॉस सेवेंटी को क्या लिख सकते हैं, साइन नाइन्टी माइनस हम लिख सकते हैं थीटा, नाइन्टी माइनस सेवेंटी हो जाएगा, नाइन्टी माइनस सेवेंटी कितना होगा साइन ट्वेंटी, नीचे साइन ट्वेंटी साइन ट्वेंटी कट गया, और ये बचा था यहाँ टू इंटू टू ये फोर जो बचता आ रहा है, इसलिए आंसर हो गया इसका फोर, ऑप्शन हो गया डी। हमने क्वेश्चन को पहले सॉल्व कर लिया, फिर इसको एक्सप्लेन किया। इससे क्या होता है, टाइम बचता है, क्योंकि बच्चों को बस टाइम की दिक्कत होती है। तो इस तरह आप लोगों को समझ में भी जल्दी आ जाएगा और आप लोगों का टाइम बचेगा, बहुत जल्दी वीडियो ख़त्म हो जाता है। तो आपका इसमें और उस टाइम में कोई और वीडियो आप देख सकते हैं। और इसके बाद से हम नेक्स्ट पार्ट भी डालेंगे। तो अभी तक आपने फर्स्ट पार्ट नहीं देखा हो तो फर्स्ट पार्ट भी ज़रूर दे, दे, देख लेना आप लोग। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि जो भी नया वीडियो डलेगा उसका अपडेट आप लोगों को सबसे पहले आ जाएगा। और आशा करता हूँ कि जो हमने समझाया वो आप लोगों को समझ में आया होगा। कोई डाउट है, कुछ चीज़ समझ में नहीं आया तो कमेंट ज़रूर करना चाहिए कि वीडियो आप लोगों को लगा कैसा। कमेंट से ही पता चलता है और आगे वीडियो बनाने में हेल्प मिलती है कि बच्चों को समझ में आया। आप लोगों का जब तक रिस्पॉन्स नहीं होता तो हमारी भी एनर्जी बूस्टअप नहीं होती है। इसलिए बताना ज़रूरी है कि आपका कैसे लगा और कहाँ कोई मिस्टेक है या कोई भी दिक्कत आ रही है, कोई स्टेप समझ में नहीं आ रहा है तो उसको बताएं कि और सर किस तरह एक्सप्लेन किया जाए और अच्छी तरह के आप लोगों को और अच्छी तरह समझ में आ जाए। और अपने फ्रेंडों में इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और इसको लाइक करें। कोई भी डाउट हो तो ज़रूर से ज़रूर इसमें कमेंट बॉक्स में पोस्ट करें। Thanks for watching. जय हिंद।